नमस्कार सातियों स्वागत है आपका आप चैनल स्सी एक्जाम वरियम है दोस्तों स्सी जीडी कॉंस्टेवल के अभी मेडिकल स्टेंडर्ड के लिए नौटिस आप लोग आ चुका है और दोस्तों किस तरीके से मेडिकल आप लोग का कंड़क कराया जाएगा वो सब इस अब भी में सब्होता दोकॉमेंटेशन में किस तरीके से होगा वर बता देता हूं दोकमेंटेशन में आप लोगके हैं उसके बात है है आपलोग को क्यों से पहले जो है और इंसके बाथ हैं ही जो है वह meglio को मद्स्जा एसडीरVID-is नदेच के जाएम तो आप लोग के पास importante तो आप लोगो जो है जनरल में punch किजाएगा और इसके और अप ओको यौने या है तो कहए- रो को भर्ति किलीजा भी भारो on पर न करuhan सकता है जो आप लोगата है वह श्ची रूडिक होने चाहिए जो लाउड किया है उसके अकॉर्डिंग आप लोग का जो है सर्टिफिकेट होने चाहिए इसके बाद देखिए दोस्तों के लिए मैं इसमें जादा जानेंगे डॉक्मेंट की वीडियो के लिए आप लोग सेपरेट वीडियो देख सकते हैं अब देखिए जब आप लोग का गुरूप बन जाएगा तो उसमें 25 से 30 कंडियेट होंगे इससे जादा कंडियेट नहीं लिए जाएगे गुरूप के अंदर उसके अकोडिंग आप लोग के डॉक्टर्स डिवाइड होते हैं जैसे एक स्टेंडर पर चार से पांच करता है देते हैं कुछ होते हैं कि जो है सिक्सफ बाइशन कर देते हैं और बीपी की बात काहिए अ जो हमारे डोक्टर थे उसने 140 तक भी अलाउड किया था वहीं पुल्स रेट भी 80 तक जो है अलाउड कर दी थी अभी मेडिकल स्टेंडर में बात करेंगे तो सबसे पहले जो है आप लोग का होस्पिटल बेजा जाता है और जो आप लोग का नियरेस्ट होस्पिटल लेगा हो होस्पिटल बेजा गया है अगर आप लोग केंपस के अंदर सुवीदा होगी तो वहीं पर रसा ले जाए गा और नहीं होगी तो आप लोगे मेडीकल होस्पिटल बेजा जाएगा प्राइवेट हो सकता है तो वहां पर आप लोग का बलड लिए जो है medical process शुरू होगा next day आप लोग बलाए जाएगा कुछ form फिल कराए जाएंगे second day इसके बाद जो है medical doctor आप लोगा medical examination लेगा तो यहां से जो है आप लोगा medical process शुरू होता है next day से और यह किस तरीके से होता है वो जान लेते हैं सबसे पहले देखिए आप लोग का जो हो hand है वो आप लोग चेक कि जाते हैं कि process किस तरीके से भी हो सकता है मैं आप सुल बताँगा सरफ hand gasters चेक कि जाते हैं जिसमें आप लोगा hand का angle होगा यह सब चेक कि जाएगा BP आप लोगा चेक के जाता है इपी की बात करें तो 140 तक जो है आप लोग का चल जाता है हमारे यहां तो medical doctor ने 140 तक लाउड किया था तो 140 तक जो है चल जाता है इंटर्नल पार्स चेक की जाते हैं सभी उसके बाद जो है hand का मैं आप लोग को बताई चुका हूं और fingers होती है वह भी चेक की जाती है हाथ कांप तो नहीं आप लोगा यह यह चेक की जाता है तो वहां पर कुछ doctors चेक कर लेते हैं बयानी कुछ reading करा के देख लेते हैं तो इससे पता चल जाता है कि आप लोग हकलाते तो नहीं है यह तो तुटलाते तो नहीं है तो यह सब पता चल जाता है तो जीव चेक की जाती है पढ़के चेक की जाती है ऐसे कोई अलग से चेक नहीं की जाती है नोज होती है नोज होती है dns प्रॉलम है तो नहीं आप लोग lavender dai वे आप लोगुश्ज नों की रचं़ लृश्ज न की आडाश्ड चं़ घंई तो यहसा प्रॉढम जीए आप फर के कई मेडिकल वाप लोग का जो है मशीन हओ चरने की तो उसे बुश्चेक करते हैं उसके वाद में कान फाले चरने सी शज़एंब ऊकड़ी करने ही वह आप लोग को बताना होता है तो लगाता आप लोग आप लोग को रहा हो कि करा relates है तो इसंसरे किया नहीं में दो गुल कर दो कि यहां वीजन है तो यहां पर भी तो इसलिए मैं कहा था डॉक्टर पर काफी डिपेंड करता है और इसके लिए आप लोग को चार्ट रहेगा जैसे आप लोग को चार्ट इस तरीके से होता है इसके बाद जो भी वर्ड होते हैं वो इस तरीके से लिखे होते हैं तो आप लोग को पढ़ने होते हैं आप लोग को पता है कि 6x6 और 6x9 आप उपर तक के तो कौलिफाई कर पाएंगे तो आप लोग के पढ़ पढ़ेगा और पले अपर पढ़ने होने पर भी काई जाती बोलने में आप लोग को सोचके याद जवाब देने हो होगा इसकारण से दौनर तरीके से practice कर लिए यह मैंने बता दिया और near vision में तो कोई problem आती है निये किसी के इंडियर्स को color vision की बात के आते हैं इसमें color vision problem आ जाती है color vision के लिए अगर आप लोग को medical भी नहीं दिया जाएगा direct disqualify के जाता है देखिए color vision जो problem है यह आप लोग का disease दूर नहीं होती है तो अगर आप लोग को color vision है तो आप लोग किसी तरीके से qualified नहीं हो पाएंगे यह सब होता है मैंने सब आप लोगो detail wise बता दिया है किस तरीके से medical examination conduct करा जाता है और यह सब भी medical exam ने सुनने के बाद last में qualified आप लोगो बता जाएंगे कितने not qualified है यह सब बता जाते है और जो भी candidates not qualified होते हैं उनको re-medical दिया जाता है तो re-medical के लिए आप लोगो time होता है 15-20 दिन के बीच में आप लोगो CMO से sign crack ले जाने होते हैं और जमा कराने होते हैं और उसके बाद आप लोगो प्रोसेस कंड़क करा जाता है पिछली बार काफी time लग गया था रिमेडिकल होने में तो इसकान से maximum candidate qualified हो गए थे और इस बार ऐसा नहीं होगा क्योंकि 23 की भरती परकिया के लिए notification आज चुका है और जनवरी से पहले जो है आप लोगो भरती परकिया वे complete करनी है तो इसकान से इस बार जो है कम समय दिया जाएकर अगी medical में तो रिमेडिकल के भरोसे ना रहें किसी भी तरीके से आप लोग कॉलिफाइड हो जाए एसे सीजी डिमेडिकल के अंदर आप लोग को कुछ चीटिंग भी करनी पर है जैसे मैं आप लोग को मेडिकल के स्टेंड आप लोग को बीपी नॉर्म करने के लिए बोलते हैं पानी का सारा मत लीजेगा दोस्तों पानी से और ज्यादा बीपी में प्रॉडम आ जाती है तो पानी मत पीजेगा वैसे ही नॉर्मली आप लोग कूल रहेंगे तो बीपी और पल्स रेट है वो आप लोग को सेट रहे वीडियो के discussion में आप लोग comment कर सकते हैं, जैसे आप लोग comment करेंगे, आप लोग के जो भी comment रहेंगे, उस कर गार दी जाएगी, या फिर आप लोग को comment का जवाव दे दे जाएगा, जिद आ अनल प्रोसेस करा दे जाएगे, आप लोग चैनल को जरूर सब्स्राइब कर लिए आप लोगो लगातार मिलती रहें नमस्कार सातियों स्वागत है आपका आप चैनल स्सी एक्जाम वरियम है दोस्तों स्सीजीडी कॉंस्टेवल के अभी मेडिकल स्टेंडर्ड के लिए नॉटिस आप लोगो का आ चुका है